हेलो एवरीवन, मैं हूं Shivam Dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji. आज की इस क्लास में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, सबसे पहले उसकी ही बात करते हैं। तो इस क्लास में आज आप 12.3 एक्सरसाइज के Part-2 को पढ़ने वाले हैं। इसका मतलब ये हुआ कि Part-1 आपने पढ़ लिया है और उस Part-1 में आपने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 4 तक सारे क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर लिए थे। आज की इस क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 6, 7 इन सभी को पढ़ेंगे। तो यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि रोज़ाना आपको वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फिर बिना देर किए हुए क्लास को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि ये क्वेश्चन नंबर 5 जो आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है, ये क्वेश्चन आप किस प्रकार से करोगे। मैं एक बार पढ़ के देखता हूँ, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। लिखा हुआ है कि भुजा 4 सेंटीमीटर वाले एक वर्ग के प्रत्येक कोने से 1 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त का एक चतुर्थांश काटा गया है। मतलब कोई एक वर्ग है, वो वर्ग कौन सा है मैं आपको बताता हूँ। इस प्रकार का कोई एक वर्ग है, नीचे डायग्राम भी आपको शो हो रहा होगा। इस प्रकार का कोई एक वर्ग है और इस वर्ग के प्रत्येक कोने से, क्योंकि आपको पता है कि इसमें 4 कोने हैं और प्रत्येक कोने से 1 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला कोई एक वृत्त का चतुर्थांश काट लिया जाता है। इसका मतलब क्या है कि कोई भी इस कोने से ऐसे प्रकार की नोक को रखते हैं और उसके बाद 1 सेंटीमीटर नापा, इधर भी 1 सेंटीमीटर नापा और ऐसे एक कोई हिस्सा ऐसे काट लिया गया। ठीक उसी प्रकार इस तरफ से भी एक हिस्सा काट कर निकाल लेते हैं और इस तरफ से भी एक काट कर हिस्सा निकाल लेते हैं। चारों तरफ से बराबर हिस्से काट कर निकाल लेते हैं। इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक 1 सेंटीमीटर दूरी हो गई, यहाँ से यहाँ तक भी 1 सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक सारी ये दूरी, यहाँ से ये दूरी, हर जगह पर 1-1 सेंटीमीटर। और ये टोटल दूरी आपको बता दें कि टोटल दूरी कितनी है, 4 सेंटीमीटर। अच्छे से ये बात समझ में आ गई होगी। उसके बाद क्या कहता है, कहता बीच में 2 सेंटीमीटर त्रिज्या, 2 सेंटीमीटर व्यास, 2 सेंटीमीटर व्यास कहा है, इसका मतलब ये भी 1 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला ही वृत्त है। उसके बाद वृत्त एक काट कर निकाला गया है जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है, आपको आकृति नीचे दिख रही होगी। फिर कह रहे हैं कि वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो, मतलब कि इसे भी बीच से काट कर निकाल लिया गया है, जिसका व्यास कितना है, व्यास इसका है 2 सेंटीमीटर, मतलब यहाँ से यहाँ तक 2 सेंटीमीटर पूरा का पूरा। अब बचा कितना हिस्सा, ये वाला हिस्सा बच जाता है इसका, और इसी वाले हिस्से का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है, जो आपको यहाँ पर ये लाइन बनाकर मैं आपको दे रहा हूँ, इस भाग का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। अब इस भाग का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात होगा, किस प्रकार करेंगे, इसे बहुत आसानी से समझते हैं। देखिए जरा ध्यान से, ऐसे आकृति आपको जो बीच में जिसमें मैंने लाइन कर दिया है उसे निकालना है।
आपको मैं पहले भी बता चुका हूं कि जो ये वर्ग है ये चार सेंटीमीटर का है, और अगर ये वर्ग चार सेंटीमीटर का है, मैं पूरे वर्ग का क्षेत्रफल निकाल लूं, पूरे वर्ग का क्षेत्रफल, उसके बाद से ये हिस्सा, ये ये चारों हिस्साओं, जो चारों हिस्से हैं इनको अलग निकाल दें, इनका क्षेत्रफल, और बीच वाले का अलग से निकाल दें और सबको घटा दें। मतलब पूरे वर्ग में से जितना पार्ट मैंने काट कर निकाल दिया है उसको घटा दिया जाए तो आसानी से आंसर आ जाएगा। लेकिन इस तरह से करोगे ना थोड़ा सा कठिन होगा। इसे समझते हैं कि किस तरीके से बेहतर होगा। देखिए ज़रा ध्यान से, हम लोग सबसे पहले हम लोग लिखेंगे क्या, हम लोग लिखते हैं कि हमें क्या दी है, हमें वर्ग की भुजा दी है, तो हम लोग लिखेंगे वर्ग की भुजा। सो बहुत आसानी से इसे हम लोग करेंगे। वर्ग की भुजा कितनी दी है, चार सेंटीमीटर, ठीक है। कितने चतुर्थांश काटे गए हैं, आपको पता है कि चार चतुर्थांश काटे गए हैं, तो हम लोग लिखेंगे एक चतुर्थांश की त्रिज्या। तो हमने लिखा चतुर्थांश की त्रिज्या कितनी है, चतुर्थांश की त्रिज्या उसको लिखते हैं चतुर्थांश की त्रिज्या, जो कि उन्होंने कहा है कि एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाला काट लिया जाता है वृत्त, और ये जो बीच में है ये पूरा का पूरा दो सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक एक, ये भी एक, ये भी एक और यहाँ भी एक, ये चारों ना आपस में बराबर हैं, तो हम लिख सकते हैं एक चतुर्थांश की जो त्रिज्या है वो एक सेंटीमीटर है। उसके बाद जो बीच में वृत्त बनाया गया है उसके बारे में लिख लें। वृत्त का व्यास दे रखा है इन्होंने, तो हम वृत्त की त्रिज्या को निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे हम, दो दिया हुआ है व्यास, दो से कर देंगे भाग, इसका मतलब उसकी त्रिज्या भी कितनी आ गई, एक सेंटीमीटर। मैंने सब कुछ पहले निकाल लिया, आसानी से पहले सारे आइटम को बनाकर रख लिया है। अब कोई भी होगा बस तुरंत धमाका, तुरंत सॉल्व। चलो देखो कैसे करोगे आप। हम लोगों को निकालना है छायांकित भाग का क्षेत्रफल। क्या लिखोगे आप, लिखोगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। मैं अलग-अलग नहीं करूंगा, एक में ही आपको बता दूंगा ताकि आप आसानी से कर लो। तो हम लोग लिखेंगे पूरे वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग जानते हैं ना, पूरा जो चौकोर हिस्सा बना हुआ है, वर्ग का क्षेत्रफल, और उसमें से हम लोग क्या घटा देंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा, उसमें से कुछ घटा देंगे। क्या घटा देंगे, जो बीच में वृत्त बना है उसको घटा देंगे। तो हम लोग लिखेंगे वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल, और उसके बाद बीच में देखें तो ये एक वृत्त, ये वृत्त, ये वृत्त, ये मतलब चतुर्थांश बन रहे हैं और ये चारों मिलाकर एक वृत्त को बनाएंगे। लेकिन अगर ये बात लिखेंगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी। इसे ऐसे समझो, देखो हम लोग क्या लिखे, वर्ग का क्षेत्रफल, फिर वृत्त का क्षेत्रफल, उसके बाद उसमें से हम लोग कुछ और भी घटाएंगे जो चतुर्थांश है। कितने चतुर्थांश है, चार। लिखेंगे चारों चतुर्थांशों का क्षेत्रफल। बहुत आसानी से आप कर लोगे, चारों चतुर्थांशों का क्षेत्रफल। तो आपको पता है कि चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होता है, किसी वृत्त के अगर चार खंड कर दिए जाएं तो उस खंड को कहते हैं चतुर्थांश। देखना समझना, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, ठीक है, भुजा स्क्वायर हो गया। उसके बाद वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, pi r square, pi r square कर दिया, माइनस। उसके बाद चारों चतुर्थांशों का, तो एक चतुर्थांश का आपको पता है कि पाई आर स्क्वायर बटे चार होता है, क्योंकि एक चतुर्थांश मतलब एक वृत्त के चार हिस्से कर दो, तो मैंने चार कर दिए, लेकिन वो चार से गुणा भी कर दिया, मतलब वो वृत्त ही तो बनाएगा ना, इसका मतलब ये, ये इससे हो गया कैंसिल आउट। तो मैंने क्या किया, भुजा स्क्वायर कितनी दी है भुजा वर्ग की, वो दी है चार का स्क्वायर। बहुत आसानी से कर लोगे। पाई का मान आपको पता है बाईस बटे सात होता है, बाईस बटे सात रखें या फिर अभी पड़ा रहने दें, देखते हैं थोड़ा सा कुछ और आसान हो जाए। यहाँ से भी मिलता है पाई आर स्क्वायर. अब मुझे एक बात बताओ, जो चतुर्थांश था उसकी भी त्रिज्या एक थी, जो वृत्त था उसकी भी त्रिज्या एक थी, और जब दोनों की त्रिज्या एक है तो इसका मतलब दोनों के आर आपस में बराबर हैं, तो क्या ये आपस में जुड़ सकते हैं? बिल्कुल जुड़ सकते हैं, लेकिन अगर त्रिज्या बराबर नहीं होती तो नहीं जुड़ पाते। इसका मतलब क्या हुआ, चार का स्क्वायर आप सोलह लिखोगे, फिर pi pi r square pi r square two pi r square, ठीक है। अब वैल्यू पुट कर दो, आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो मैंने कितना लिखा, यहाँ पर लिखा मैंने सोलह माइनस दो लिखा, पाई का मान बाईस बटे सात। क्या इन्होंने क्वेश्चन में जो है कहा था कि वैल्यू कितनी रखनी है, क्या तीन दशमलव एक चार तो नहीं रखनी है? बिल्कुल नहीं कहा, ऐसा कुछ भी नहीं कहा। तो मतलब बाईस बटे सात, आर की वैल्यू कितनी है, रेडियस वन दी हुई है, तो हम लोग इसको लिख देंगे वन का होल स्क्वायर। टू भी हो गया, पाई की वैल्यू हो गई, आर की वैल्यू हो गई। अब देखो जरा ध्यान से, बाईस और दो ये डिवाइड तो होगा नहीं, तो हमने इसको सोलह लिखा, और बाईस दूना कितना हो गया चवालीस, चवालीस बटे कितना सात। अब ना इसका लासा ले लो, सात ही आएगा। अब एक का पहाड़ा पढ़ोगे सात से ज़्यादा ना हो तो सात हुआ, सात को सोलह से गुणा कर देंगे। उसके बाद ये सात हुआ, सात कम सात तो सात ही लिखेंगे हम लोग, मतलब एक लिखेंगे और एक का गुणा चवालीस से करेंगे। इतनी बात क्लियर। अब सोलह को कर दो सात से गुणा, तो सोलह पंचे अस्सी होता है, सोलह छंग छियानबे होता है, और सोलह सत्ते कितना होता है एक सौ बारह होता है, मतलब ये एक सौ बारह और माइनस का कितना हो गया चवालीस, बटे में कितना हो गया सात। अब ना एक सौ बारह में से चवालीस को कर दो माइनस, तो बारह में से चार गए, आपको पता है आठ बचेगा, इधर से हासिल लिया तो दस हो गया था, दस में चार गए कितने हो गए छः हो गए, मतलब सिक्सटी एट अपॉन सेवन। और ये सब कुछ सेंटीमीटर में था ना, तो ये सेंटीमीटर क्या हो गया स्क्वायर। इस तरीके से देखो कितनी आसानी से निकाल लिया। अब इसी को अगर थोड़ा सा कठिन करके करते तो कैसे करते, वर्ग का अलग निकालते, बीच वाले वृत्त का अलग निकालते, फिर चारों चतुर्थांशों का अलग अलग निकालते, फिर उसके बाद क्या करते, फिर घटाना जोड़ना शुरू करते, तब भी यही आंसर आता। उम्मीद है पूरा समझ में आ गया होगा कि पहले वर्ग का निकाला, फिर निकालने के बाद उसमें से बीच वाला वृत्त घटाया, फिर क्या घटाया, फिर चारों चतुर्थांशों को घटा दिया, बस बच गया छायांकित भाग का क्षेत्रफल। समझ रहे हो बात को? बस ऐसे ही सॉल्व करना है, डरना नहीं है, बिल्कुल आराम से करना है। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ बस तुरंत आप पढ़ते जाओ। और हाँ, केवल मुझ पे डिपेंड आप मत रहो, self study is the most important point. मतलब आपको सेल्फ सेल्फ स्टडी ज़रूर करनी है। बिना सेल्फ स्टडी के आप टॉप नहीं कर सकते हैं, पास हो सकते हैं हमारे साथ रहकर, लेकिन टॉप करना है तो आपको मेरे साथ साथ ना स्वयं भी पढ़ना होगा। मैं बस आपको गाइड कर रहा हूँ, समझ रहे हैं बात को। इसका मतलब क्या हुआ, ये पांचवा क्वेश्चन हो गया। पांचवें क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर दिया। अब बात करेंगे छठे क्वेश्चन की। अब हम लोग उस क्वेश्चन की बात करेंगे जो इस पूरी एक्सरसाइज का सबसे ज़्यादा कठिन क्वेश्चन है। और वो ज़्यादा कठिन तो हम कह सकते हैं कि हाँ कठिन है, लेकिन अगर उसे एक बार मेरे साथ रहकर आप समझ लोगे ना तो कभी भी आपको ये क्वेश्चन जो है ये नहीं होगा कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आप ना कर पाओ। बस इसे बहुत ध्यान से देखो। लिखा हुआ है कि एक वृत्ताकार मेजपोश जिसकी त्रिज्या 32 सेंटीमीटर है, मतलब एक वृत्ताकार मेजपोश है जैसा कि डायग्राम में आपको नीचे दिख रहा है। फिर लिखा है बीच में एक समबाहु त्रिभुज को एबीसी को छोड़ते हुए एक डिज़ाइन बना हुआ है, मतलब बीच में एक समबाहु त्रिभुज बनाया गया है डायग्राम जैसा, और उसके बाद उसको छोड़ दिया गया। समझ रहे बात को, मतलब त्रिभुज को छोड़कर बाकी सब में डिजाइन बना दी गई है जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। इस डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात करो। भैया केवल एक बात दी है कि उन्होंने कहा है कि वृत्त की त्रिज्या 32 दी है, बाकी कुछ नहीं दिया है और थीटा वीटा कुछ नहीं है, सब कुछ अपने आप ढूंढना है। समबाहु है तो 60 हो जाएगा, लेकिन क्या वो 60 यूज में आएगा? बहुत बड़े सवाल हैं, इनको ध्यान से समझना है, ठीक है। अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा। जैसा कि डायग्राम आपको नीचे दिख रहा है, मैं एक बार उस डायग्राम को बनाता हूं और मैं दावा करता हूं कि इस बार पढ़ने के बाद आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर लोगे। ये क्या हुआ, ये एक मैंने वृत्त बनाया और इस वृत्त में बीच में क्या है कि एक त्रिभुज बना हुआ है और ये मैंने ऐसे त्रिभुज बना दिया। इस त्रिभुज बनाने के बाद इन्होंने यहाँ पर सब डिज़ाइन बना दी है, तो मैंने डिज़ाइन को कर दिया छायांकित। देखिए मैंने क्या कर दिया, इस डिज़ाइन को मैंने छायांकित कर दिया। मतलब इसी जो डिज़ाइन का क्षेत्रफल हमें निकालना है, इस बार हम इसे छायांकित नहीं कहेंगे, डिज़ाइन कह देंगे। अब देखो जरा ध्यान से, इन्होंने इसकी त्रिज्या दी है। अगर इसकी त्रिज्या है तो मतलब कहीं ना कहीं बीच में सेंटर होगा, और अगर बीच में सेंटर होगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ से यहाँ तक की ये दूरी 32 होगी। क्यों? इसका मतलब ये त्रिज्या है, या हम यहाँ से यहाँ खींच दे तब भी 32, इधर खींच दे तब भी 32, मतलब इधर भी अगर खींच दे तो ये भी कितनी होगी, 32 ही होगी। क्यों? क्या ये बात समझ में आ गई? अब सवाल ये है कि कैसे निकलेगा। अगर हम लोग पूरे वाले वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लें और उसमें से बीच वाले त्रिभुज को घटा दें तो बड़े आसानी से कर लोगे ना। लेकिन यहाँ एक समस्या हो जाएगी। समस्या इस बात की है कि वृत्त का क्षेत्रफल निकालने के लिए तो इन्होंने त्रिज्या दे दी, लेकिन समबाहु त्रिभुज निकालने के लिए उसकी भुजा कौन देगा भाई? भुजा तो भी चाहिए ना, तभी तो रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर का फॉर्मूला लगाओगे। समझो पहले क्वेश्चन को, क्या कह रहा है, पूरे वृत्त का निकाल लोगे, बिल्कुल ओके निकाल लोगे, बहुत आराम से निकाल लोगे। लेकिन समस्या इस बात की है कि जब उसमें से त्रिभुज को घटाओगे तो ये फॉर्मूला तो बिल्कुल नहीं लगा सकते कि एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा, बिल्कुल नहीं लगा सकते हो, क्योंकि ये त्रिज्यखंड तो है नहीं, है ना, ये तो बीच में समबाहु त्रिभुज बना है। तो मतलब रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर वाला हम लोग क्या करेंगे, मतलब जो ये वाला अगर इसमें हम लोग फॉर्मूला लगाना चाहें तो लग सकता है, कौन सा, एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा, लेकिन पूरे में नहीं लग सकता है क्योंकि वो केंद्र से नहीं बना रहा है, ऊपर वाला परिधि से मिलकर बन रहा है। समझ रहे बात को? अगर इसका निकालना चाहें तो लगा सकते हैं, उसका निकालना चाहें तो एक बटे दो R square sine sine theta का फॉर्मूला का यूज नहीं कर सकते। इसका मतलब इस पूरे त्रिभुज को जिसका नाम उन्होंने एबीसी दिया है, इस एबीसी का अगर मुझे निकालना पड़ जाए क्षेत्रफल तो उसके लिए मुझे बस एक चीज चाहिए, भुजा। किसकी भुजा? त्रिभुज की भुजा। अब वही निकाल ले जाओ, बस सारा काम हो जाएगा। समझ रहे बात को? वही निकाल ले जाओ, सारा काम बिल्कुल ओके हो जाएगा। ध्यान से समझो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात हम आपको बताने वाले हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात। देखो, आपने पढ़ रखा है बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन को समझो। ये आपने पढ़ रखा है कि अगर कोई वृत्त बना हो और उसके केंद्र पर कोई कोण बना हो, वो कोण जितना भी बना होगा, यहाँ परिधि पर बना हुआ कोण क्या होगा, उसका आधा होगा। इसका मतलब परिधि पर बना हुआ कोण केंद्र पर बने कोण का आधा होता है, या कह दें कि केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है। अब बताओ, ये जो एबीसी त्रिभुज आपने बनाया है ये कौन सा है? आप कहोगे कि सर ये तो 60 डिग्री होना चाहिए भाई, क्योंकि ये हमारा समबाहु है। तो हम लोग लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे दिया है, ठीक है। मुझे सबसे पहले दिया है आर बराबर क्या दिया हुआ है, कितना दिया है जल्दी से बताएं, 32 सेंटीमीटर। अब आगे समझो कैसे इसको हल करोगे। देखो चाहे जितना टाइम लगे, लेकिन इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से ही समझाएंगे हम। देखिए ध्यान से क्या करते हैं, हल करते हैं। हल करने के लिए हमको क्या चाहिए, आपको चाहिए इसमें किसी भी प्रकार से आप क्या निकाल ले जाओ, किसी भी प्रकार से ये वाली बीसी दूरी निकाल ले जाओ, या ए बी निकाल ले जाओ, या ए सी निकाल जाओ, सारा काम हो जाएगा। देखो जरा ध्यान से, हम लोग लिखे कि केंद्र पर बना कोण, केंद्र पर बना कोण, बना कोण परिधि पर बने कोण का, देखिए ये सब बातें बुक में नहीं लिखी होंगी, केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का, बने कोण का कितना होता है, दुगुना होता है। अगर दुगुना होगा तो देखिए डायरेक्ट भी मैं बता सकता हूं कि कैसे करोगे आप, लेकिन वो मैं बताऊंगा नहीं, क्योंकि फिर आप ना सब कुछ डायरेक्ट सीखोगे ना तो फिर आप दूसरे को कैसे सिखा पाओगे और एग्जाम में भूल जाओगे ना। तो देखो केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दोगुना होता है। इसका मतलब यहाँ पे 60 बना है तो यहाँ पर कितना बनेगा, यहाँ पे पूरा बनेगा 120, है ना। इसलिए ये जो वाला कोण बनेगा वो कितना होगा, 120। इतनी बात ओके।
अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से कोई एक माध्यिका डालते हैं, ठीक है। ये हमने एक कोई माध्यिका खींच दी ऐसे, ये माध्यिका खींच दी, और उसके बाद आपको पता है कि अगर किसी त्रिभुज के केंद्र ऊपर कोई शीर्ष से माध्यिका नीचे डाल दी जाए तो वो त्रिभुज जो नीचे वाली का आधार होता है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाता है। ऐसा आपने सेवन चैप्टर में भी पढ़ा था। इसका मतलब इस माध्यिका का नाम हमने दे दिया एम, ओके। अब हम लोग क्या करें, ये और हाँ एक चीज़ और, ये जो केंद्र का ये वाला जो कोण होता है वो भी दो हिस्सों में बढ़ जाता है। इसका मतलब ये 60 डिग्री हो गया और ये भी कितना हो गया 60 डिग्री, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। इसका मतलब क्या हुआ, हम लोगों ने क्या किया, देखो जरा, हम लोगों ने लिखा कि तथा, तथा बिंदु ओ, या हम शीर्ष कह सकते हैं, बिंदु ओ से किस पे माध्यिका डाली गई, बीसी पर एक माध्यिका डाली गई। क्या डाली गई, माध्यिका खींची गई। क्यों खींची, बिल्कुल बताएंगे हम। खींची गई इसलिए, इसलिए जो हमारा बी से लेकर एम तक की दूरी होगी वो किसके बराबर हो जाएगी, एम सी के बराबर हो जाएगी, है ना। इसलिए ये दोनों आपस में बराबर होंगी। इतनी बात समझ आ गई। अब देखो जरा ध्यान से, अब हम लोग यहां से सारा खेल शुरू करते हैं। त्रिभुज ओ एम बी या बी एम ओ भी कह सकते हो या बी ओ एम कह दो, बम, है ना। चलो देखो अब इसमें हम लोग चलते हैं, ओके। चलना शुरू किया। आपको पता है कि माध्यिका ज-, जब भी आधार पे डाली जाती है तो 90 डिग्री का कोण जरूर बनता है, मतलब शीर्ष से डाली गई माध्यिका सदैव 90 डिग्री का कोण बनाती है। इसका मतलब यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा। ये वाले कोण के लिए ये तो हो गया लंब और ये वाले कोण के लिए ये हो गया कर्ण। तो हम लोग अगर ये 32 मुझे पता है और बी एम मुझे निकालना है, ध्यान से समझना, त्रिभुज को अलग से बता रहे हैं, ऐसी बातें आपको इतनी जल्दी कोई बताएगा नहीं। ये कोण थीटा बन जाए, ये आपका कर्ण हो जाए, तो ये आपका क्या होगा, लंब। इसका मतलब लंब जो है वो बी एम है और जो कर्ण है वो बी ओ है। समझ रहे बात को? तो इसका मतलब ये मुझे पता है और मुझे ये निकालना पड़ जाए। अगर ये भी निकालना पड़, ये निकालना होता तो जानते क्या लगाते, कॉस लगाते, लेकिन साइन लगाएंगे क्यों, क्योंकि लंब बटे कर्ण होता है। इसका मतलब साइन थीटा इजकल टू क्या लिखोगे आप, साइन थीटा इजकल टू हम लोग जानते हैं लंब बटे क्या होता है, कर्ण होता है। सारा खेल इसमें लग गया। लंब मतलब साइन हम लोगों ने 60 डिग्री लिखी और लंब की वैल्यू जरा देखो जरा ध्यान से, आपको पता है कि लंब हमारा कौन है, बी से लेकर एम तक है। इसे लंब कहोगे आप क्योंकि इस थीटा के लिए ये लंब होता है। आपने त्रिकोणमिति में पढ़ा था, मैंने बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया था। इसका मतलब लंब की वैल्यू आप लिखोगे बी से लेकर एम तक और कर्ण की वैल्यू को लिखोगे बी से लेकर ओ तक, तो ये हो गया बी ओ। बिल्कुल क्लियर। अब देखो साइन 60 लिखा है, मतलब अंडर रूट तीन बटे दो हो गया। बी एम, बी एम को बी एम रहने दो, देखो यहाँ भी बी एम लिखा हुआ है, और बी ओ, बी ओ को कौन लिखाएंगे, 32 लिखेंगे, ठीक है। अब इनको कैंची गुणा करो। अब जैसे ही आप इसको कैंची गुणा करोगे क्या होगा, देखो इसको इससे, इसको इससे, तो होगा टू बी एम बराबर बत्तीस रूट में कौन, रूट में तीन। समझना बहुत मस्त क्वेश्चन है, जब भी आएगा छः नंबर में तो हम लोग लिखेंगे बत्तीस रूट तीन और दो को नीचे ले आए, दो से इसको जैसे ही काट देंगे क्या होगा सोलह। इसका मतलब बी एम बराबर कितना, सोलह रूट तीन हो गया। क्या इतनी बात समझ में आ गई? लेकिन हमको बी एम थोड़ी चाहिए, हमको बी सी चाहिए, और अगर हमको बी सी चाहिए तो हम बी एम, बी एम को कर देंगे दो से गुणा, क्योंकि बी एम एम सी के बराबर है, जितना ये होगा उतना ये होगा। समझ रहे बात को? तो हम लोग लिख सकते हैं कि चूंकि बी एम जो है ना वो एम सी के बराबर है, इसलिए अगर हमें बी से लेकर सी तक चाहिए तो सोलह रूट तीन और सोलह रूट तीन, चाहो तो जोड़ दो और चाहो तो दो से गुणा कर दो, एक ही बात है ना। देखो जरा ध्यान से क्या करेंगे हम लोग, लिखेंगे कि इसलिए लिख देंगे चूंकि जो आपका बी से लेकर सी तक की दूरी है वो दो गुणे बी एम है, या हम नहीं, आपको अगर प्रॉब्लम है तो ये यहाँ से यहाँ तक निकाल लो इस वाले त्रिभुज में चल के, पर ऐसा करोगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा। इसका मतलब ये दूरी इस दूरी के बराबर है, तो हमने कर दिया दो गुणे बी एम। अगर नहीं समझ में आई बात तो इसको और इसको जोड़ कर लिख सकते हो कि दोनों बराबर है। फिलहाल इतने में समझ में आ गया होगा। अब दो लिखा और बी एम की वैल्यू कितनी है, सोलह रूट तीन है। इसका मतलब ये हुआ कि ये सोलह दूना कितना हो गया, बत्तीस रूट तीन। अब बताओ कि ये जो हमने बी सी निकाला है ये है क्या, आखिर ये है क्या? ये हमारा है बी से लेकर सी समबाहु त्रिभुज की भुजा। अब लो समबाहु त्रिभुज की भुजा पता हो गई, अब क्या निकालोगे आप? अब आप जानते हो क्या निकालोगे, अब निकालोगे समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। बस भुजा का पता चल गई, सारा खेल हो गया। अब क्या करोगे, अब निकालो डिजाइन का क्षेत्रफल। बढ़िया बढ़िया डिजाइन का क्षेत्रफल बनाओ जरा। क्या करेंगे हम लोग, लिखेंगे, देखो जरा ध्यान से, हम लोग लिखेंगे अतः, अतः डिजाइन का क्षेत्रफल। अब बताएं डिजाइन कैसे बन गई। अतः डिजाइन का क्षेत्रफल जल्दी बताओ, मस्त लगा कि नहीं, अच्छा है, समझ में आया कि नहीं। अतः डिजाइन का क्षेत्रफल, अब डिजाइन कैसे निकलेगी, वृत्त के क्षेत्रफल में त्रिभुज को घटाओ, और मैंने त्रिभुज की भुजा निकाल ली है। ये है क्या, लिख देना, ये क्या है, त्रिभुज की भुजा निकाली है, त्रिभुज की क्या निकाली है, भुजा। समझ रहे बात को, लिख लीजिएगा। अब बताओ बीच में क्या लिखेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल, और वृत्त के क्षेत्रफल में क्या घटाओगे, वृत्त के क्षेत्रफल में घटाओगे आप ना बीच वाले समबाहु त्रिभुज को। तो हम लोग लिखेंगे समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। क्यों, बढ़िया है ना। अब बताओ वृत्त का क्षेत्रफल आखिर है कितना, थोड़ा सा इधर से लिखूं, आप लोग ऐसे लिखिएगा नीचे बराबर से, पाई आर स्क्वायर माइनस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर। इसका मतलब रूट तीन बटे चार और भुजा स्क्वायर, और भुजा आखिर है कौन, कौन है भुजा? अगर आप लिखना चाहो तो आप लिखोगे बाईस बटे सात, और आर की वैल्यू तो उन्होंने दे दी थी बत्तीस, तो बत्तीस का क्या करोगे, होल स्क्वायर प्लस कि माइनस, माइनस करोगे ना, घटाओगे। तो हमने लिखा रूट तीन बटे चार और भुजा कौन है बत्तीस रूट तीन का whole square. क्या इतनी बात समझ में आ गई? भुजा का मतलब त्रिभुज की भुजा, समझ रहे हैं? अब देखो आगे, ये बाईस बटे सात, तो हमने लिखा बाईस बटे सात, तो बाईस बटे सात कर दिया, ठीक है, बाईस बटे सात हो गया। बत्तीस का स्क्वायर करो, ओफो, बत्तीस गुणे बत्तीस करो जरा भैया, कितना आएगा? एक हज़ार चौबीस, आई थिंक वही आएगा, करके देखते हैं। दो दूनी चार, उसके बाद दो दूनी चार, दो तीन छः, फिर उसके बाद तीन दूना छः और तीन त्रिको नौ, कितना आ गया? ये आ गया चार, छः छः बारह, और उसके बाद ये हो गया भाई बत्तीस का स्क्वायर हमको याद था, तो इसका मतलब क्या हो गया? वन जीरो टू फोर हो गया। उसके बाद रूट तीन बटे कितना लिखा? चार। क्या इन्होंने क्वेश्चन में कहा था कि रूट तीन की वैल्यू रखो? मैं देख लेता हूँ जरा सा जल्दी से। नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं कहा कि इन्होंने किसकी वैल्यू रखो या ना रखो, इनका कुछ भी कहना नहीं है। इसका मतलब क्या है कि जो मेरा आंसर आएगा वो डेसिमल में नहीं आएगा। क्यों? इतनी बात समझ में आ गई। अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि इसको करेंगे बाईस से गुणा, बहुत कठिन हो गया। अब देखो इधर देखो, बत्तीस का स्क्वायर एक हज़ार चौबीस और रूट तीन का स्क्वायर करोगे तो तीन आएगा, ठीक। क्या ये कटेगा? ट्राई करके देखते हैं। चार का चार, चार दूनी आठ, उसके बाद दो बचेंगे, कट जाएगा। चार एक कम चार, चार दूनी आठ, दो बचे, बाईस हो गए, चार पंचे बीस, दो बचे, चार छः चौबीस। अब तो नहीं कटेगा कुछ क्योंकि नीचे कुछ है ही नहीं। अब क्या करो, बाईस से एक हज़ार चौबीस को आप कर दो गुणा, तो जब आप बाईस से एक हज़ार चौबीस को गुणा करोगे तो आंसर आएगा two two five two eight upon seven. में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। उसके बाद बाद में आप दो सौ छप्पन को तीन से गुणा कर देना, तो जब दो सौ छप्पन को आप तीन से गुणा करोगे तो तीन छंग कितना होगा अट्ठारह, उसके बाद तीन छंग अट्ठारह के एक हासिल हुआ, फिर तीन पच्चीस पंद्रह, एक हो गया सोलह, उसके बाद फिर हासिल हुआ एक, तीन दूना छः और एक सात, और बचा कौन? बच गया रूट तीन। बस यही मेरा क्या हो गया, आंसर हो गया वर्ग सेंटीमीटर। अब मुझे ईमानदारी के साथ बताएं, क्या ये क्वेश्चन समझ में आया है आपको? अगर आ गया है ना, ताली बजाओ अपने आप के लिए कि आपने बहुत अच्छे से इसको समझ लिया है। जरा देखो ध्यान से, मैंने पूरे वृत्त का क्षेत्रफल निकाला, उसमें से त्रिभुज को हटाया, लेकिन त्रिभुज का इतना काम तो बहुत आसान था। जब त्रिभुज की भुजा दे देते तो सब कुछ आसान था, लेकिन भैया इतना आसान तो पेपर में आएगा नहीं, इसलिए उन्होंने त्रिभुज की भुजा को दिया ही नहीं। मेरा माइक गायब है, मैं अंदर रखा हूँ माइक को बहुत संभाल के। मतलब क्या है कि त्रिभुज की भुजा को उन्होंने दिया ही नहीं, और अब वो आप निकालो, कौन कौन से नियम लगाओ, न जाने कौन कौन से नियम लगाएं, त्रिकोणमिति वाले लगाएं, कठिन नहीं है, समझोगे बहुत अच्छे से समझ में आएगा। उम्मीद है ये दोनों समझ में आ गए होंगे। अब बात करें इसका तीसरा क्वेश्चन एक और, और उसके बाद फिर हम क्लास को समाप्त करेंगे। अगली क्लास में फिर मिलेंगे आगे नए नए क्वेश्चन के साथ। तो ये क्वेश्चन देखो जरा, छठा, छठे के बाद अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सात की। आपको स्क्रीन पर बस अभी जस्ट शो होने वाला ही है, तो अभी आपको स्क्रीन पर शो हो गया होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर कौन, सेवन। पढ़ के देखिए एक बार क्या लिखा है, आप लोग भी पढ़ें जरा ध्यान से।
क्वेश्चन नंबर 7 लिखा हुआ है, एक बार मैं भी पढ़ूं? हाँ बिल्कुल पढ़िए। आकृति में ए बी सी डी भुजा 14 सेंटीमीटर वाला एक वर्ग है। उसके बाद लिखा है ए बी सी और डी को केंद्र मानकर चार वृत्त इस प्रकार खींचे गए हैं कि प्रत्येक वृत्त तीन सिरे शेष वृत्तों से से दो वृत्तों को बाह्य रूप से स्पर्श करता है। भैया इतना कठिन, आगे पढ़ो। फिर लिखा है छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। मतलब एक कोई वर्ग है, समझो मेरी बात को, एक कोई वर्ग है और उस वर्ग का नाम है ए बी सी डी। मतलब कोई एक वर्ग बना दिया इन्होंने। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर कौन है, 7। एक वर्ग बना दिया तो मैंने भी वर्ग बना दिया, क्यों वर्ग लग रहा है, ये मैंने वर्ग बना दिया। अब उसके बाद इस वर्ग के प्रत्येक शीर्ष को केंद्र मानकर, प्रत्येक शीर्ष को केंद्र मानकर क्या किया गया, चार वृत्त खींचे गए हैं और प्रत्येक वृत्त शेष जो तीन आ, क्या लिखा है, प्रत्येक वृत्त तीन शेष वृत्तों में से दो वृत्तों को स्पर्श करता है। इसका मतलब यहाँ पर ये कोई वृत्त बनाया गया है, तो मैं भी बना देता हूँ। लो बना दिया, क्या हुआ, बिल्कुल ओके, गोल नहीं बना क्या, चलो ठीक है कोई बात नहीं, कौन सा एग्जाम में बना रहे हैं या फिर कौन सा प्रकार का यूज कर रहे हैं, ऐसे बना दिया। उसके बाद इसी प्रकार इधर भी एक वृत्त बना दिया, ठीक है, और ऐसे बनाया कि ये क्या हो, स्पर्श करे, गोल नहीं बन रहा है आज मेरे से। फिर उसके बाद देखो यहाँ भी कोई एक वृत्त बना दिया गया और इस प्रकार बनाया गया है कि ये एक दूसरे को क्या करें, स्पर्श करें। अच्छा ठीक है, उसके बाद आगे पढ़ो क्वेश्चन में क्या कह रहा है। फिर आगे क्या कहता है, फिर आगे कहता है कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। अब छायांकित भाग कौन सा है, ध्यान से समझना। छायांकित भाग आपका जो है वो ये है, इसका मतलब ये वाला हिस्सा छायांकित भाग है, ये जो आप देख रहे हो ना, इतने का क्षेत्रफल हमसे पूछा भैया इतना। अब सोचो आप, अगर आपको डायग्राम में ये भी छायांकित दिख रहा है तो ये नहीं है, सिर्फ बीच वाला हिस्सा है, ये वाला छायांकित भाग है, और इसे ना हमें क्षेत्रफल के रूप में निकालना है कि इसका क्षेत्रफल क्या होगा। और ये जो आपका जो वर्ग है ना, यहाँ से यहाँ तक, वो टोट बहुत अच्छा क्वेश्चन है और सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। देखो जरा ध्यान से, आपको ये जो वर्ग दिख रहा है ये वर्ग है 14 सेंटीमीटर वाला। इसका मतलब ये हुआ कि जब यहाँ से और यहाँ से एक त्रिज्या का चाप लगाया गया होगा, यहाँ से भी लगाया होगा, और ये चारों वृत्त आपस में बराबर है, इनका मतलब त्रिज्याएं बराबर होंगी, और अगर त्रिज्याएं बराबर है तो इसका मतलब ये वाली दूरी इस वाली दूरी के बराबर होगी, सही कहा। तो यहाँ से यहाँ तक अगर 14 है तो यहाँ से यहाँ तक कितना है, आप कहोगे सर यहाँ से यहाँ तक उसका आधा हो जाएगा, इसका मतलब ये 7 सेंटीमीटर, और ये भी कितना, ये भी 7 सेंटीमीटर, और ये कितना, ये भी 7 सेंटीमीटर। ऐसे ही करके आप चारों तरफ बना लेना 7 सेंटीमीटर। क्यों इतनी बात समझ आ गई? अगर हम लोग ये करें कि इतने वाले भाग का क्षेत्रफल जो ये वाला दिख रहा है चतुर्थांश ये, और ये वाला जो चतुर्थांश दिख रहा है ये, इनका क्षेत्रफल निकाल ले अलग अलग चारों का और पूरे वर्ग में से घटा दे तो क्या होगा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल आएगा। मतलब इस चतुर्थांश का, इसका, इसका, इसका चतुर्थांश कहा है, मतलब ये ऐसे काट के जो जा रहा अंदर वाला हिस्सा जो अंदर की तरफ धंस गए, उनका क्षेत्रफल निकालकर पूरे वर्ग में से घटा दो, सारा खेल हो जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व। देखो कैसे करोगे, पहले इनका नामकरण करो, ए, फिर उसके बाद बी, उसके बाद सी और इसके बाद डी। अब इसको सबसे पहले लिखेंगे दिया क्या है, हमें तो एक चीज़ दी है, क्या दिया है, वर्ग की भुजा। वर्ग की भुजा कितनी दी है, वर्ग की भुजा, भुजा बराबर कितना है, चौदह सेंटीमीटर। अब इसको हल करते हैं। सबसे पहले देखिएगा मैं डायरेक्ट करता हूँ हर चीज़, केवल समझा देता हूँ अच्छे से, उसके बाद छायांकित भाग का क्षेत्रफल डायरेक्ट, क्योंकि वही तो मेन है, समझना ही तो मेन है। चलो देखो क्या करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हम लोग कि आखिर जो हमारा ये वृत्त बन रहे हैं इनकी त्रिज्याएं कितनी होंगी। तो हम लोग लिखेंगे कि जब, जब वृत्त, जब वृत्त नहीं, जब वर्ग, जब वर्ग के शीर्ष को, को केंद्र मानकर, केंद्र मानकर, ठीक, समान त्रिज्या वाले कितने चतुर्थांश बनते हैं, चार चतुर्थांश, या हम कह सकते हैं चार वृत्त, चार वृत्त बनाए जाते हैं, ये बनाए लिखा हुआ है, बनाए जाते हैं, तब, तब प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या, प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी, आपको पता है सेवन सेंटीमीटर होगी। मैंने समझा दिया है, उसको आपने यहाँ पर लिख दिया है। और ये जो मैंने लिखा है ना, ये अपनी जानकारी के लिए, अगर राइटिंग अच्छी नहीं लग रही है तो कोई बात नहीं, समझ जाओगे, मैंने बोला भी है, है ना। जब वर्ग के शीर्ष को केंद्र मानकर समान त्रिज्या वाले चार वृत्त बनाए जाते हैं तो प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर होगी। अब हमें क्या निकालना है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग निकालेंगे सबसे पहले वर्ग का क्षेत्रफल। क्या लिखेंगे, वर्ग का क्षेत्रफल, और उसमें से क्या घटाएंगे, लिखेंगे चारों चतुर्थांशों का क्षेत्रफल। चारों चतुर्थांश क्यों, क्योंकि दो जो ये वाला हिस्सा है ना, ये वाला, जो ये वाला आपको देख रहे हो, यहां से लेकर ये इतना, ये, ये, ये वाला हिस्सा, ये इसका नहीं निकालना मुझे, वो तो बाहर है, जो अंदर रह गया ना वो चतुर्थांश है। मतलब वर्ग का क्षेत्रफल मानो माइनस चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल का क्षेत्रफल। अब बताओ वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, आपको पता ही है, भुजा स्क्वायर होता है, है ना, भुजा स्क्वायर लिखा। उसके बाद चारों चतुर्थांश, तो हमने एक चार लिखा, और एक चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर बटे में कितना, चार।
ये पता है कि चतुर्थांश का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर बटे चार होगा। क्या ये बात समझ में आ गई? उसके बाद देखो भुजा कितनी है, चौदह, तो चौदह का होल स्क्वायर, चारों चतुर्थांश तो हमने चार से चार काट दिया, पाई का मान बाईस बटे सात, देख लें क्या तीन दशमलव एक चार तो नहीं कहा, बिल्कुल बिल्कुल क्या कहा है, क्या नहीं कहा है कि इन्होंने कहा है कि जो मन करे वो रख लो, तो आप ना बाईस बटे सात रखो, बाईस बटे सात रखा। आर का मान कितना है, आर का मान सात है, सात का होल स्क्वायर लगाया। आप देखो क्या किया, उत्तर कितना आएगा बयालीस, अरे यही तो आया था हमको लगता है एक दो क्वेश्चन में और इसके पहले वाली क्लास में, चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे। उसके बाद देखो बाईस बटे सात, बाईस बटे सात किया, सात से ना इसको काट दो, दो बार लिखा ना एक बार ख़त्म, तो बचा क्या बाईस गुणे सात। और भैया बाईस गुणे सात मैं रटवा चुका हूँ, एक सौ चौवन होता है, मतलब एक सौ छियानवे में से एक सौ चौवन को घटा दो, कितना हो गया बताओ, बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इस तरीके से इस एक्सरसाइज में सोलह क्वेश्चन थे, जिनमें से हमने कितने समाप्त कर लिए हैं, जिनमें से हमने समाप्त कर लिए हैं टोटल सात क्वेश्चन। क्या एक और बता दूं, लगे हाथ तुरंत एक और कर लो, देखते हैं क्वेश्चन क्या है। नहीं, अब वो मैं नेक्स्ट क्लास में करूंगा, ठीक है, क्योंकि फिर ज़्यादा टाइम हो जाएगा, बड़ा क्वेश्चन है। अब इस क्लास को हम करेंगे यहीं पर समाप्त। अगली क्लास में जब आठवां क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है, इसीलिए रोक रहा हूं मैं, ताकि वो नई क्लास में नई ताजगी के साथ ही शुरू हो। इस क्लास को अब हम करेंगे समाप्त। अगली क्लास में फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जल्द ही हम बस लाइव आने वाले हैं, वन थाउजेंड सब्सक्राइबर बस बहुत जल्द ही पूरे होने वाले हैं। बस आप लोग सपोर्ट करते रहें, वीडियो को देखते रहें लगातार, और हमारे साथ साथ आप भी मेहनत करें ताकि आपका रिज़ल्ट बहुत अच्छा हो। और आप मेहनत करेंगे तो मेरी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी। चलिए फिर अब इस क्लास को हम फाइनली समाप्त करना चाहते हैं और अगली क्लास में फिर मिलते हैं एक नए धमाकेदार वीडियो के साथ।